गुड इवनिंग, नमस्कार, स्वागत है आपका study I Q YouTube channel पर। हमारी चल रही थी रेलवे की सीरीज। रेलवे की सीरीज में स्टार्टिंग के 90 डेज में हमने कंप्लीट किया था मैथ्स का सिलेबस। उसके बाद अगले 15 दिन में हमने डिस्कस की थी रिवीजन क्लासेस। उसके बाद हमने स्टार्ट किए थे मॉक टेस्ट। तो आज का जो हमारा मॉक टेस्ट है वो है मॉक टेस्ट नंबर 6। इन मॉक टेस्ट का लेवल अगर आप रेलवे के जो पुराने पेपर हैं उनके कंपैरिजन में लेवल देखोगे तो इनका लेवल थोड़ा सा टफ रहता है। उसके पीछे रीज़न यही है कि मान लो एग्ज़ाम अगर टफ होती है तो फिर आपके सामने चैलेंजेस ना आए। आपका काम क्या है, तो आपका काम इतना सा ही है, नोटबुक और पेन साथ में लेकर के बैठें। जैसे ही आपको स्क्रीन पर कोई सवाल दिखे तुरंत के तुरंत उसको रीड करें और अटेम्प्ट करें। अगर आपको ये लगता है इजी सवाल है तो, तो सीधी सी बात है आप अटेम्प्ट कर ही लेंगे, उसको जल्दी से अटेम्प्ट करें और कमेंट कर दें। अगर किसी सवाल में आपको ये लगता है कि सवाल का लेवल डिफिकल्ट है या उसका कुछ कॉन्सेप्ट ऐसा है जो आपको नहीं पता, तो उसे अपने नोट्स में ज़रूर शामिल करें। चलो भाई, सेशन स्टार्ट करने से पहले ज़रूरी बात, ये आपको दिख रहा है टेलीग्राम। टेलीग्राम पर जाएं, सर्च करें वासु study iq. ये अपना टेलीग्राम का चैनल है जहां पर आपको क्लासेस के पीडीएफ मिलते हैं, प्लस क्लासेस के लिंक मिलते हैं। इसका जो फाइल सेक्शन है उसमें आप जाएंगे तो आपको पुराने जितने भी पीडीएफ हैं वो सारे के सारे मिल जाएंगे। नीचे वाला जो पार्ट है यहाँ पर आप एग्जाम रिलेटेड अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। पहला सवाल आपके सामने, सवाल को थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ, रीड करना जरा क्या कहा। इजी सा सवाल है वैसे तो, <coughs> वर्बली हो जाएगा। एक बटुए में, एक वॉलेट में इसने क्या कहा कि दस रुपए और पचास रुपए मूल्य वर्ग के नोट हैं। नोट है कितने भाई आपके पास टोटल बारह। दस रुपए और पचास रुपए के नोटों की संख्या वन रेशियो टू के रेशियो में है, बटुए में कितने रुपए हैं। सीधा सा काम है भाई, दस रुपए का अगर एक नोट है तो यहां पर पचास रुपए के कितने नोट होंगे आपके पास, दो। टोटल नोट कितने हैं बारह। टोटल नोट रेशियो में तीन बन रहे हैं, चार गुणा करते हो तो बारह, चार से गुणा किया चार दस के नोट, आठ आपके पचास के, आठ नोट पचास के तो आठ गुणा में पचास चार सौ रुपये ये बन गए, चार गुणा में दस चालीस ये बन गए। सीधे सीधे आप हिट कर देते ऑप्शन ए। मॉक टेस्ट में आपको यही सीखने को मिलता है यहाँ पर कि अगर आपके सवाल इजी हैं तो उन्हें आप वर्बली कैसे डील करें। सवाल का स्तर अगर मॉडरेट टू डिफिकल्ट है तो उसमें लिखना तो है ही आपको, लेकिन कम से कम लिखना है, सोचना ज़्यादा है। अगला सवाल सर्ड्स एंड इंडिसेस का सिंपल सा सवाल है, तीस आपको दे रखा है, प्लस की सीरीज चल रही है। तीस अगर ये बताया था वहां पर आपको कि अगर आपका दिया गया नंबर दो सक्सेसिव नंबर के मल्टीप्लाई से बनता है तो आप इसका रिजल्ट सीधे सीधे लिख सकते हैं। थर्टी के साथ भी यही है, पाँच गुणा छः तीस बन गया, प्लस की सीरीज है तो रिजल्ट इसका क्या आ जाएगा छः। तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। अगर यहाँ पर इस सवाल में माइनस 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 दे देता तो आप क्या करते उस केस में पाँच आपका आंसर हो जाता।
इसको पढ़ाने से पहले आपको एक यूनिवर्सल पैटर्न और बताया था कि मान लो यहाँ 30 की जगह 31 होता तो कैसे डील करते। तो मेरे ख्याल से आपको वो यूनिवर्सल पैटर्न पता होगा जो हर सवाल के ऊपर अप्लाई होता है। और ये जो कुछ स्पेसिफिक नंबर होते हैं ये आप सीधे सीधे वर्बली सोल्व कर सकते हो, जैसा कि आपको इस सवाल में दिखा। चलो भाई सवाल नंबर तीन देखना। तीन से पहले एक छोटी सी बात मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। पीछे आ, पिछली क्लास में ऐसा हुआ होगा शायद, मेरे ख्याल से एक सवाल हमने किया था जिसमें आपको सेंटर ओ दे रखा था, फिर कहा था कि एक कोड आपके पास ए बी है और ये वाला जो एंगल था, ठीक ठीक अगर याद कर पा रहा हूं तो मेरे ख्याल से 110 डिग्री था। फिर एक एंगल उसने ए ओ सी बताया, तो मैंने वहां पर डायग्राम इधर बनाया था और पूरा एंगल 130 डिग्री ये माना था। इसके हिसाब से शायद मेरे ख्याल से 10 डिग्री या 20 डिग्री जो सवाल पूछा था वो रिजल्ट आ रहा था। कुछ बच्चों ने क्या किया है, सी को इस तरह बना लिया कि ए ओ सी की वैल्यू 130 डिग्री है। इससे इन्होंने सोल्व किया तो आंसर क्या आ रहा है उनका 60। दोनों ही आंसर सही है, ठीक है। उस सवाल के उस पर्टिकुलर पार्ट पर मैंने ध्यान नहीं दिया था, इस वजह से दोनों ही बातें करेक्ट हैं। एग्जाम में अगर आपके पास सवाल आएगा ऐसा तो इसका मतलब 60 डिग्री या तो 60 डिग्री आंसर आपको दिया होगा या फिर दूसरे वाला जो जिस तरीके से हमने सोल्व किया था वो दिया होगा। अगर आपको दोनों ही ऑप्शन मिल जाते हैं तो उस केस के अंदर आपका जो सवाल है उसका आपको बोनस मार्क्स दिया जाता है, हर बच्चे को ही दिया जाएगा। रीजन क्या है, दो दो ऑप्शन उसके निकल रहे हैं। क्लियर है भाई? तो कोई समस्या नहीं है, इस तरफ जिन्होंने बताया है वो भी सही है। भविष्य में बस इतना ध्यान रख लेना इस पर्टिकुलर सवाल के लिए, मान लो आप इधर बना के निकालते हो और आंसर 60 डिग्री आ गया, आपको ऑप्शन में नहीं दिखा, तो ये ना माने कि आंसर गलत है। हो सकता है उसने सी को उधर बनाया और उस वजह से उसका 10 या 20 डिग्री आंसर निकल रहा हो। ठीक है भाई, चलो अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं। लैंग्वेज को रीड करो, तब तक मैं बना लेता हूं यहां पर डायग्राम। एक आपको दे रखा है इसने साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल ए बी सी और डी, ए बी सी और डी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है और ए सी और बी डी एक दूसरे को ओ पर इंटरसेक्ट करते हैं। ठीक है भाई, डायग्राम बना लिया। क्या क्या कहा उसने, ए डी बराबर ए बी बराबर ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ए बी बराबर आपको दिया है बी सी, ए बी बराबर बी सी लिखा, ए डी बराबर डी सी, ए डी बराबर हमने डी सी मान लिया। ठीक है भाई, ऊपर बाइसेक्ट करते हैं, एंगल सी ए बी की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है यहाँ पर 46 डिग्री। पूछा क्या है, ए ओ बी की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, देखो कुछ सवाल है ऐसे, मतलब बार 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 प्रैक्टिस करते हैं, स्पेशली एसएससी के अंदर तो हर डायरेक्शन में ही सोचा जाता है, फिर भी थोड़ा सा प्रयास करें। सवाल में या तो क्या है, जैसे जैसे डेटा दे रखा है ऐसे स्पेसिफिक सवाल जो है इनके अंदर क्या करना होता है, जो कुछ भी दे रखा उसका यूज करते हुए आप क्या क्या लिख सकते हो सारा कुछ लिख जाओ, लिख कर ले जाओ, काम चल जाएगा। या फिर एक होता है थोड़ा सा पॉजिटिव डायरेक्शन में सीधे सीधे सोचे हम लोग कि जिस दिशा से हमारा रिजल्ट आएगा। रिजल्ट कैसे आएगा भी देखना जरा, आपको या तो ट्रायंगल ए ओ बी में ये पता हो, ये 46 है तो ये एंगल कितना है, तीनों का सम 180 होगा, इन दोनों का जोड़ दिया 180 में से लेस किया, रिजल्ट आ गया, ठीक है। दूसरा क्या हो सकता है, इस ट्रायंगल के ये दो एंगल पता हो या ये वाला पता हो, इसका वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है तो लिख सकते हो। एक कॉमन यहां पर एरर हो सकती है, कॉमन एरर क्या हो सकती है देखना। कोई बच्चा मान लो इस सवाल को सोल्व कर रहा था, सोल्व करते करते उसने पाया ये 46 है, ट्राइंगल ए बी सी में दो साइड इक्वल, तो ये एंगल भी कितना होगा 46 डिग्री, ठीक है। अब उसने आगे चल के दिमाग ये लगा लिया कि भाई ए बी ने सेंटर पर ये एंगल बनाया है और ए बी ने सरकमफेरेंस पर ये एंगल बनाया है, तो इसका जस्ट डबल क्या होगा 92 डिग्री। अच्छी बात यह है कि इस सवाल में उसने 92 डिग्री ऑप्शन नहीं बना रखा है, अदरवाइज पूरा पूरा चांस बनता है कि ऑफलाइन में अमूमन यही होता है, टेस्ट लेते हैं और इस टाइप के एक्सपेरिमेंट करते हैं, क्योंकि देखो जो भी ढंग का मॉक टेस्ट बना करके सिंसियरिटी के साथ सब कुछ बच्चे को पढ़ा दिया है, तो एक टीचर का ये भी दायित्व बनता है कि वो एरर भी तो उसकी दूर करवाए कि कहाँ कहाँ वो गड़बड़ कर सकता है। मान लो आप सीजीएल मेंस देने बैठे हैं, आपने तैयारी ऐसी कर रखी है कि इजी वे में आप 190 नंबर ले आ, ला सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, लेकिन आपने पांच सवालों में सिली मिस्टेक कर दी, 10 नंबर वहां से गायब हो गए, फिर वहां पर वन फोर और डिडक्ट होगा तो ढाई नंबर वो और चले गए, तो आपका स्कोर तो काफ़ी डाउन आ गया, 177.5 चला गया, कहाँ आप 190 डिजर्व कर रहे थे। रीज़न उसका यही होता है कि हम चलते चलते सवाल के अंदर इतना खो जाते हैं कि एक पर्टिकुलर बात ही भूल जाते हैं, अरे भाई वो सेंटर थोड़ा ना बता रखा है, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना जब भी कभी आपके सामने ज्योमेट्री का कोई एंगल का सवाल बने सर्कल के अंदर, वो बहुत बार वो दे देता है जानबूझकर, इसीलिए वो देता है इस टाइप का डेटा और इसी टाइप के ऑप्शन बनाता है कि कोई ना कोई स्टूडेंट उसके चक्कर में फंसे। वो जब तक बोल के आपको नहीं कहता है कि सेंटर है तब तक नहीं मानेंगे। दूसरी बात, या तो कोई अंदर ऐसी प्रॉपर्टी बन रही हो जिसकी वजह से आपको लग रहा हो साफ साफ कि ये सेंटर होगा, इसके अलावा कभी भी आपको इसे सेंटर जज नहीं करना, ठीक है। जो मैं कहना चाह रहा हूं मेरे ख्याल से बात समझ आ गई। तो फिर क्या करें, इसके अलावा समाधान इतना सही है, 46 की वजह से हमने एक 46 लिखा, और कुछ लिख सकते हो वो लिखते जाओ। जैसे ट्राइंगल एबीसी में छियालीस छियालीस बानवे नाइन्टी टू हो गया, तो ये एंगल कितना आएगा, पूरा का पूरा एंगल भी 88 डिग्री। ये 88 है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में B प्लस डी का सम कितना हो जाएगा 180। अब देखो इन तीनों का बना 180, इसका 88 है तो 96, 46, 46, 92 डिग्री ये हो गया।
इन दोनों बचे हुए दोनों एंगल बराबर है, साइड इक्वल है। ये 92 है तो इनका सम कितना होगा 88 डिग्री। तो हाफ हाफ करके लिख दो, ये 44 डिग्री, ये 44 डिग्री। बेसिक प्रॉपर्टी है, इतनी बार हमने कर लिया, कोई तनाव नहीं है। अब देखना हमें ये वाला एंगल चाहिए तो इसके लिए हम लोग क्या दिमाग लगाएं, इसके लिए हम लोग क्या दिमाग लगा सकते हैं। देखना ये वाली साइड आ गई, क्वेश्चन मार्क हमारा ये है, इधर का एंगल अपने को पूरा का पूरा पता है। अब या तो ऐसा करें दो इंटीरियर एंगल का सम तीसरे एक्सटीरियर के बराबर बने, ये भी बात नहीं बन रही, कहाँ फंस रहे हैं भाई। 88 डिग्री एंगल ए ओ बी की हमें यहाँ पर वैल्यू निकालनी है। चलो थोड़ा सा दिमाग और लगाओ। अब एक बात बताना, बी और सी ने, बी और सी ने सरकमफेरेंस पर ये एंगल बनाया है आपका कितने डिग्री का, बी और सी ने सरकमफेरेंस पर 46 डिग्री का। बी और सी सरकमफेरेंस पर इधर एंगल बना रही है तो ये भी कितने का होगा, 46 डिग्री का। अब एक बात बताओ, ये 46 डिग्री, ये 44 डिग्री, दोनों का सम कितना हो गया भाई, 40 40 80 10 90। तो इसका मतलब बचा हुआ 90, इसी का वर्टिकली ऑपोजिट एंगल ये 90। या फिर कोई दूसरा दिमाग लगा सकते थे आप इधर से कि भाई ये 46 है तो ये भी 46 होगा, दो इंटीरियर का सम तीसरे एक्सटीरियर के बराबर 46 प्लस 44 बराबर 90। कोई एक फिक्स्ड डायरेक्शन नहीं है कि आप उसी पर काम करेंगे तो आपका काम चलेगा। ठीक है, सवाल का स्तर थोड़ा सा ठीक मान सकते हैं। चलो अगला सवाल, अगला सवाल ऐसा है, इन सवालों में देखो एवरेज का सवाल है, पीछे हमने जो काम किया है आपने भी 90 दिन तक साथ में मेहनत की, आपने रिवीजन भी कर लिया। तो मेरा प्रयास ये है कि आपने एग्जाम अप्रोच जो सीख रखी है उसको अप्लाई तो करके देखें कि एग्जाम में क्या ऐसा कर पाएंगे। क्या कहा, 24 स्टूडेंट्स ने डोनेशन किया, मतलब दान के लिए धन एकत्रित किया। औसत योगदान एक बच्चे का 50 रुपए था, बाद में उनके शिक्षक ने भी कुछ धन का योगदान दे दिया। औसत योगदान एवरेज जो डोनेशन अब कितना हो गया, 56 रुपीज शिक्षक का योगदान। क्या सिखाया था, अगर टीचर भी 50 रुपीज का डोनेशन कर दे, ये बेस वैल्यू है जो बच्चों की चल रही है वही मान लेते, तो सबका एवरेज कितना मेंटेन होगा, 50। लेकिन टीचर इंक्लूड कर लिया हमने, टोटल लोग कितने हो गए 25, एवरेज कितने से बढ़ गया, 6 से। इसका मतलब अगर टीचर 50 करता तो कोई फर्क नहीं पड़ता, सब लोग, अब टीचर भी इंक्लूड है उसमें, सब लोग हो गए 25, एवरेज 6 से बढ़ा तो 25 गुणा 6 150 इसके पास और भी एक्स्ट्रा है। तो इसका मतलब टीचर ये करता एवरेज चेंज नहीं होता, इतना एक्स्ट्रा किया है तो एवरेज चेंज हुआ, तो टोटल टीचर का डोनेशन कितना आ गया हमारे पास, 200 रुपए।
चलो भाई, सर्ड्स एंड इंडिसेस का थोड़ा सा डिफरेंट सवाल उठाया है। अब देखो, जब आपको सर्ड्स एंड इंडिसेस पढ़ाई थी तो अप्रोच सिखाई थी, इंपॉर्टेंट वही है कि अप्रोच भी पकड़े कि कल को भविष्य में कोई डिफरेंट सवाल आपको मिले तो कैसे जज करेंगे। यहां पर देखो, एक तो लास्ट में साइन यूज करना है, वो बात हमें देखनी है, और ऑल ओवर कंक्लूजन कैसे निकाला जाता है ये हमें देखना है। अच्छा सवाल है इसलिए मैंने स्टार मार्क किया। देखो आपका सवाल स्टार्ट होता है अंडर रूट तीन प्लस चार, अगेन क्या आया है अंडर रूट तीन प्लस चार, अगेन अंडर रूट तीन प्लस चार। अंडर रूट तीन से स्टार्ट होता है, चार तक जाता है, फिर अंडर रूट का पैटर्न। अगर मैं इस पूरे के बराबर यहां पर x मान लेता, पूरे के बराबर यहां x मान लेता, इनफाइनाइट टर्म्स हैं, इसका मतलब अगली टर्म्स को मैं, अगली टर्म को मैं लिख सकता हूं x के बराबर, ये भी सीखा था। एग्जाम में अगर आपको ये सवाल स्टार्ट करना है तो आपको सिखाया था कि बाद में स्क्वायर होगा, स्क्वायर होगा तो अंडर रूट हटेगा, राइट साइड में क्या बनेगा एक्स स्क्वायर, लेफ्ट साइड की दोनों चीजें उधर ले जाओगे तो माइनस का चार एक्स माइनस तीन बराबर जीरो। फैक्टराइजेशन से ऐसे सवालों का अमूमन रिजल्ट नहीं आता है। तो क्या बचता हमारे पास, श्रीधराचार्य फॉर्मूला। एक्स की वैल्यू निकालनी है तो क्या लिखोगे, माइनस बी चार, फिर प्लस माइनस अंडर रूट में बी का स्क्वायर सोलह माइनस चार ए सी, माइनस तीन है माइनस माइनस प्लस बारह, डिवीजन में क्या आ गया हमारे पास दो। x बराबर दो का डिवीजन कर दोगे, यहां दो प्लस माइनस अंडर रूट में ये जाएगा तो अंडर रूट चार करके लिखते हैं, ये कितना बना सोलह और बारह अट्ठाईस, अंडर रूट चार का डिवीजन अंडर रूट अट्ठाईस में तो अंडर रूट में सात बच गया। अब देखो एक सीखने लायक यहां पर भी बात है, सीखने लायक क्या है, या तो एक ऑप्शन एग्जामिनर यहां लिख देता हूं मैं, एग्जामिनर एक चालाकी ये कर सकता था, इसका answer two plus minus under root seven लिख देता। एक बहुत बड़ी भीड़ ऐसी है जो क्या करेगी, अच्छा श्रीधराचार्य का फॉर्मूला लगाया तो ये रिजल्ट आना ही था तो उन्होंने इसको टिक कर दिया, ये गलत है, ठीक है। एक ऑप्शन एग्जामिनर ये भी क्रिएट कर सकता था कि टू प्लस अंडर रूट सेवन, और एक ऑप्शन ये भी क्रिएट कर सकता था two minus under root seven, ठीक है। करेक्ट इसके अंदर ये है, गलत इसमें ये भी है। मैं आपको संभावना ही बता रहा हूं कि अगर एग्जामिनर थोड़ी सी भी चालाकी से ऑप्शन बनाए, थोड़ी किसी चालाकी के साथ क्वेश्चन को डिजाइन करे, तो एक बेसिक बेसिक से नॉलेज के जो सवाल है उसमें से भी वो भीड़ को एकदम साइड में कर सकता है कि देखो ये 90-95% स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं चलता, ऑप्शन दिया बस आता है, ऐसे ऐसे कुछ करते हैं उसकी वजह से आंसर आता है। रीजन समझो, रीजन सिंपल सा है। देखो अलजेब्रा जब आपको पढ़ाई थी तो मैंने क्या कहा था, मैंने ये कहा था कि मान लो आपको ये वैल्यू दे रखी है अंडर रूट हंड्रेड X की वैल्यू, तो आप x की वैल्यू क्या लिखोगे, 10, ठीक है। लेकिन आपका मन करे, आपका मन करे तो कोई बच्चा कह देगा सर मैं तो x स्क्वायर बराबर 100 कर लूं, और इस केस में x की जगह मैं चाहे 10 लिखूं माइनस 10 लिखूं, ये मेरा करेक्ट होगा? नहीं भाई, गलत होगा। रीजन ये है कि सवाल आपसे जो पूछा गया है वो अंडर रूट का है और उसका अंडर रूट का रिजल्ट हमारे सिलेबस के हिसाब से हमेशा ही पॉजिटिव चलता है। रीजन क्या है, अपने सिलेबस में कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं है, आइटा का कोई सिनेरियो नहीं होता, इस वजह से अंडर रूट की वैल्यू का रिजल्ट हमेशा ही पॉजिटिव निकलेगा। अब किसी बच्चा चैलेंज कोई बच्चा इसीलिए करता है, वो अपनी समझ के हिसाब से सोचता है। मैं उस बच्चे से ये कहना चाह रहा हूं कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, आप ऐसा क्यों नहीं कर रहे, x की पावर 4 कर लोगे तो 100 की पावर भी कितनी आ जाएगी यहां पर 2, या फिर यूं कह लें 10 की पावर 4। अब इसके चार ऑप्शन बनेंगे, x बराबर प्लस माइनस 10 और x बराबर प्लस माइनस आइटा 10, चार ऑप्शन बनेंगे। अब जितनी पावर करोगे उस हिसाब से एक संभावना बनती है, उतने नंबर ऑफ सॉल्यूशन निकल आए। तो रीजन इतना सा ही आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको एग्जामिनर ये सवाल पूछता कि x स्क्वायर बराबर 100 है तो x की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहेंगे बिल्कुल 10 भी यहां जस्टिफाई करेगा, माइनस 10 भी जस्टिफाई करेगा। एग्जामिनर ने आपसे कहा कि अंडर रूट 100 की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहेंगे पॉजिटिव 10 होगी, नेगेटिव आ ही नहीं सकता वो। तो ऐसे ही मुझे बताओ, ये जो सवाल आपको दे रखा है इसके अंदर सारी की सारी चीजें अंडर रूट में है और इसका रिजल्ट क्या निकल के आएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह आपका रिजल्ट निकल के आएगा पॉजिटिव। तो ये तो सीधे सीधे सरासर ही आपका गलत हो गया। रीजन क्या है, 2 में से अंडर रूट 7 को अगर आप लेस करेंगे तो वैल्यू नेगेटिव निकलेगी। रीजन, अंडर रूट 4 होता तो यहां 2 माइनस 2 जीरो बन जाता। अंडर रूट 4 से बड़ी वैल्यू है, इसका मतलब ये बड़ा है ये छोटा है, रिजल्ट क्या आएगा नेगेटिव। तो इस वजह से ये भी गलत है, ये भी गलत है और रिजल्ट पॉजिटिव आना चाहिए, तो टू प्लस रूट सेवन आपका रिजल्ट होगा। ऐसी चालाकी एसएससी को जब हम लोग पढ़ेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि किस किस टाइम के ऊपर अलग अलग सालों के अंदर Prelims और मेंस के अंदर एग्जामिनर ऐसी चालाकियां करता है कि बच्चे के पास कोई खास नॉलेज है नहीं, उसे भी पता है, तो वो ऐसे सवाल डाल देता है, बच्चा अपने हिसाब से कि एक लाइन से चल रहा था, हाँ ठीक है भाई इसका रिजल्ट ये होगा। चलो समझ आ गया होगा मेरे ख्याल से। सवाल नंबर 5 हो गया, 6 को देखना। आपको इसने क्या कहा कि एक रोम्बस है, इसके डायगोनल्स की जो लेंथ है वो कितनी है, 16 इंटू 16 एंड 12। आपसे इसका एरिया पूछा, एरिया सिंपल है भाई, diagonal 1 into diagonal 2 divide by 2 करते थे, diagonal 1 into diagonal 2 divide by 2 half कर दिया, डायगोनल 1 का ही कट रहा है और गुणा में दूसरा बारह आठ छियानवे। मतलब ये सवाल ऐसा था, इससे आप माइंड में डील कर सकते थे। करना क्या था, 16 इंटू 12 डिवाइड बाई 2। चलो भाई सवाल नंबर 7 की बात करें, 7 तो फिर नकली सवाल। देखो Sine thirty into sine sixty upon में cos sixty into cos thirty. Sine thirty की जो वैल्यू होती है वही कोस सिक्सटी की, साइन थर्टी से कोस सिक्सटी कट गया, जो वैल्यू साइन सिक्सटी की होती है वही वैल्यू कोस थर्टी की होती है, वो भी कट गया। तो इसका मतलब लेफ्ट साइड में आपका वन बचा, minus ten forty five one, one minus one आपका रिजल्ट क्या आ गया, जीरो। चलो भाई एक सवाल कहा कि 180 डिग्री के 15 परसेंट में कितना जोड़ा जाए कि योगफल 360 के 20 परसेंट के बराबर। नकली सवाल है। देखो 180 का 15 परसेंट, यहां पर भी एक छोटी सी बात देखना जो बच्चे बैंक की भी तैयारी कर रहे हैं, 180 का 15 परसेंट कई बार क्या होता है, निकालने को आप निकाल लें कोई समस्या नहीं है। एक डायरेक्शन तो ये है कि आप इसे एज it is solve करें, एक डायरेक्शन ऐसे पर्टिकुलर सवाल जिनमें अमूमन 15 परसेंट, पच्चीस परसेंट, पैंतीस परसेंट ये पूछा जाता है, वहां पर क्या करते हैं। 180 का 10 परसेंट कितना होगा, तो आप कहेंगे कि भाई 10 परसेंट अट्ठारह होगा, 5 परसेंट कितना होगा, 18 का भी आधा 9 होगा। तो 180 का 15 परसेंट कॉमन सेंस से आप निकालते तो 18 और 9 कितना हो जाता आपका 27। ठीक है, ये मैं आपसे कहना चाह रहा था। करने को ऐसे भी होगा, पंद्रह गुणा आठ एक सौ बीस पॉइंट दो जीरो आपके परसेंटेज से कट गए, कैरी बारह है, पंद्रह गुणा एक प्लस बारह करोगे सत्ताईस आ गया। लेकिन इस तरीके को यूज करके थोड़ा सा कॉमन सेंस का सहारा लें तो ये स्पीड से हो गया। कितना जोड़े हमें नहीं पता कितना जोड़ना है, रिजल्ट क्या आना चाहिए, 360 का 20 परसेंट, तीन सौ साठ का 10 परसेंट छत्तीस होगा, 20 परसेंट क्या होगा बेहतर। क्या जोड़े भाई, <clears throat> सात को बारह बनाना है, दो बनाना है, पांच यहां से जोड़ा, एक कैरी आ गई आपकी तीन हो गया, तो यहाँ पैंतालीस आपने ऐड किया तो 45 आपका रिजल्ट आ गया। या फिर ऐसा कर दो 72 में से 27 को लेस कर दो। चलो भाई अगला एक सवाल आपको दे रखा है, लैंग्वेज को रीड करें। ये आपको दे रखा है P, यहाँ पर टच हो रही है टेंजेंट A और ये आपकी B, यहाँ पर O, ठीक है। अब इसने क्या कहा कि APO जो एंगल है आपके पास, APO की वैल्यू आपके पास कितनी दे रखी है इसने, 35 डिग्री, ठीक है। फिर ये क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा ऑप्शन है वो करेक्ट है। सभी में एक तो BPO आपका चल रहा है, BPO की वैल्यू भी 35 होती है, ऑप्शन सी वैसे करेक्ट हो गया, ठीक है। चलो बात को समझना कि यहां पर क्या है, बात को समझोगे ये एंगल इस एंगल के इक्वल क्यों आया, तो मैं एक एग्जाम्पल से समझाता हूं, ठीक है। 35 डिग्री को हटा देते हैं, एक बार एग्जाम्पल से मैं समझाता हूं।
सेंटर के साथ टेंजेंट जो एंगल बनाती है आपको भी पता है 90 डिग्री होता है, ठीक है। 90 डिग्री के सामने की साइड मैंने ले ली 10, ये साइड मैंने ले ली 8, तो ये कितनी होगी रेडियस 6, ठीक। अब एक बात बताओ, एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट आप ड्रॉ करते हो, दोनों की लेंथ क्या होगी सेम 8, और इस 10 और 8 की वजह से ये वैल्यू कितनी आएगी यहाँ पर 6, 90 डिग्री है। या फिर वाइसे वर्षा सोच लो, ये 10 आपने लिया था, रेडियस 6 थी, ये 8 आ गया, रेडियस इधर भी 6 होनी है, 10 हो गया, तो इसका मतलब ये आपका 8 आ गया, ठीक। अब एक बात को ऑब्जर्व करना, क्या ऊपर वाला ट्रायंगल और नीचे वाला ट्रायंगल हूबहू नहीं है? ट्रायंगल ओ ए पी और जो ट्रायंगल ओ बी पी क्या एक जैसे नहीं है? सेम एक जैसे ट्रायंगल है। तो यहां पर क्या फॉलो होती है? कॉन्ग्रुएंसी, हूबहू 6 साइड 8 साइड 10 साइड 6 साइड 8 साइड 10 साइड, हूबहू एक जैसे हैं। कॉन्ग्रुएंसी है, हमने नहीं पढ़ा, रीजन क्या, हमें रेलवे के अंदर कोई ऐसे सवाल नहीं देखने को मिल रहे थे पास्ट ईयर में। एसएससी सीडीएस में पढ़ेंगे तो धूमधाम से मैंने आपको बार बार मैं कहता भी आया हूं कि कम से कम 10-12 घंटे इसको पढ़ते हैं। अब यहां क्या करोगे, 8 और 10 के बीच जो एंगल थीटा बन रहा है, तो जाहिर सी बात है इधर भी 8 और 10 के बीच का एंगल क्या होगा, थीटा। तो इसका मतलब इस पर्टिकुलर सवाल में बीपीओ की वैल्यू क्या होती, 35 डिग्री। क्या डायग्राम बनाने की नीड है? नहीं भाई, सवाल इतना नकली है। एपीओ आपको 35 दिया तो आपको पता है बीपीओ भी क्या होगा, 35। ऑप्शन सटीक हो रहा है। दूसरा वो ये पूछ रहा था अगले में एपीबी की वैल्यू क्या होगी, तो 35 35 क्या बन जाएगा वो 70 डिग्री। तो मेरे हिसाब से इस सवाल में आपको डायग्राम नहीं बनाना था, वर्बली आप इस सवाल को डील कर सकते थे। Question number 10, question number 10 देखना, बोर्ड मास रूल पर बेस्ड आपका सवाल है। बोर्ड मास रूल पर बेस्ड आपका सवाल है। बोर्ड मास में अगर ऑफ काम में ले लिया तो तुरंत के तुरंत क्या हो जाओ भाई, चौकन्ने हो जाओ, क्योंकि ऑफ वाले केस में एरर होने के चांसेस मैक्सिमम है, और दूसरा जो पार्ट है डिवीजन, वहां एरर होने के चांसेस मैक्सिमम है। ऑफ और डिवीजन को आपने पार कर लिया तो आप पूरे के पूरे सवाल को बिना किसी गलती के सोल्व कर देंगे। एरर क्या हो सकती है, अगर मैं आपकी तरफ थोड़ा सा इशारा करना चाहूं तो ऑब्जर्व करना, 96 डिवाइड बाई क्या करना है, 4 ऑफ 3। गड़बड़ एक बच्चा ये कर सकता है कि 96 में वो तुरंत क्या कर दे, 4 का डिवीजन कर दे, कितना आ जाएगा 24, 24 आ गया, 24 ऑफ 3 करेगा तो कितना आ जाएगा 72, ठीक है। ये गड़बड़ हो सकती है। स्टूडेंट क्या करे, अंदर लिखा हुआ है 96 डिवाइड बाई कर दे 24, ऑफ लगाए गुणा लगा दे 3, तो इस पूरे की वैल्यू 72, आगे आपका माइनस है, फिर आपका ब्रैकेट है। ये आपकी एक एरर हो सकती है ऑफ को अगर आपने ध्यान नहीं रखा तो। करना क्या था, पहले 4 ऑफ 3, 4 मल्टीप्लाई 3 कितना हो गया 12, 96 में 12 का डिवीजन करोगे कितना आएगा 8। एक्चुअल में 8 आना चाहिए था, गलती होकर के 72 आ सकता है, इसीलिए इन दोनों चीजों पर स्टार मार्क रखना। आगे फिर क्या था, आठ आ गया, माइनस है, फिर देखना फिफ्थ डिवीजन सोल्व होगा अगले ब्रैकेट का, पचपन में पाँच का डिवीजन कर दिया ग्यारह, सोलह में से ग्यारह चला गया पाँच, ये आ गया, ये पूरा का पूरा ब्रैकेट। देखो इसको बाहर लाओगे, ये कितना बन गया आठ माइनस पाँच तीन, माइनस तीन आ जाएगा, पूरे का रिजल्ट क्या हो गया दो। लिखा जा सकता है बड़ी आसानी से। चलो भाई ग्यारह नंबर का सवाल देखना, थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि आपको प्रॉपर दिखे, और पिक्सल्स हैं थोड़े बढ़ा करके देखा करें, एटलीस्ट 480 पिक्सल में तो देखें ही देखें क्लास को, अगर 720 में देख तक सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। देखो इसने क्या कहा कि दो साइकिल सवार एक्स और वाई एक ही टाइम पर ए से बी चलना स्टार्ट करते हैं, स्पीड 6 किलोमीटर प्रति घंटा और 8 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये जो इस टाइप के सवाल है, स्पेशली स्पीड टाइम डिस्टेंस में आपको इमेजिनेशन की सबसे ज़्यादा नीड होती है। तो तुरंत माइंड में आना चाहिए कि दो लोगों के नाम है, ए से बी की तरफ मूव करेंगे, एक ही साथ चलते हैं, तो कई सारे फैक्ट्स आपके क्लियर हो जाते हैं। यात्रा के दौरान 15 मिनट रुकने के बावजूद वाई एक्स से 10 मिनट पहले पहुंच जाता है, स्थान ए और बी के बीच की दूरी कितनी है। डिस्टेंस आप लिखेंगे तो डिस्टेंस सिंपल सी बात है, स्पीड इनटू में टाइम लिख दो। अब देखना ए एक्स की स्पीड कितनी है 6, और मान लो ये टी घंटे में पहुंच गया, तो दूरी कितनी होगी 6टी। ये किलोमीटर पर आवर है, टाइम भी आप आर में ही लेंगे। दूसरी बात वाई की, वाई की स्पीड कितनी है भाई 8, वाई को पहुंचने में कितना टाइम लगा। अब इस सवाल को एक छोटा सा, ये बीच के अंदर देखो समस्या क्या करता है कि रास्ते में 15 मिनट रुक गया, फिर 10 मिनट पहले पहुंच गया। एक बात बताओ, अगर वाई आपका लगातार चलता, स्पीड कितनी थी 8, अगर वाई आपका मान लो वाई आपका 10 बजे पहुंच जाता डेस्टिनेशन पर, वाई अगर आपका 10 बजे पहुंच जाता डेस्टिनेशन पर, ठीक है, लगातार चलते हुए, तो एक बात बताओ एक्स कितने बजे पहुंचता। तो हमने देखो इस सवाल में वाई को बीच में नहीं रुकाया, बीच में नहीं रुका है 15 मिनट, और 10 मिनट पहले भी पहुंच गया था, तो इसका मतलब ये वाई एंड में जाकर के रुकता, बीच में ये 15 मिनट रुका नहीं ना ही, और 10 मिनट ये पहले पहुंच गया, तो इसका मतलब x जो है आपका वो कितने बजे पहुंचेगा, दस बज के पच्चीस मिनट पर। क्लियर है? ये बात आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी है, या वाइसे वर्सा समझ ले कि डेस्टिनेशन पर दोनों ही लोग अगर लगातार चलते तो किसको कितना टाइम लगता। मैंने मान लिया x को टाइम लगता है t, y को कितना लगेगा, 10 मिनट तो पहले चला वो, सॉरी 10 मिनट तो पहले पहुंच गया, बीच में 15 मिनट उसने इंतजार भी कर लिया, तो कुल मिलाकर के 25 मिनट ऐसा टाइम था कि वो चाहता बीच में रेस्ट नहीं करता, वो सीधे ही पहुंच जाता, तो उसे इंतजार कितने मिनट का करना पड़ता, 25 मिनट का। तो असल में x को चलते हुए टाइम लगा है t और y को चलते हुए टाइम कितना लगा है t minus twenty five minute. इसे मैं चेंज कर देता हूं, t minus twenty five divide by sixty ये आ गया। ठीक है भाई, इंपॉर्टेंट बस बात ये थी कि ये वाला जो पोर्शन आप समझ रहे हैं, ये वाला पीछे वैसे हमने कई सारे सवाल किए हैं इस पर बेस सोल्व कर लें। दो से काटोगे यहाँ पर तो ये बन गया तीन और ये आपका चार, फोर टी थ्री टी इधर से आएगा तो इधर टी बच गया आपके पास। चार गुणा में ये देखो चार इससे कटेगा तीन बार, फाइव बाई थ्री इधर आ जाएगा, फाइव बाई थ्री। आपसे पूछा डिस्टेंस कितनी है, टी की वैल्यू रख दो छह गुणा में, अब कैंसिल आउट हुआ वो मत रखना, एक्चुअल में छह की स्पीड से टी टाइम लगता था, टी आपने निकाल दिया फाइव बाई थ्री, तीस में तीन का भाग दे दिया तो रिजल्ट कितना आ गया हमारे पास टेन किलोमीटर। ठीक है भाई, हो गया ये भी अपना। एक सवाल और देखना, ये आपका एक स्पेसिफिक पैटर्न पर बेस्ड सवाल है। <coughs> यहां भी चलो ऐसे सवाल कैसे सोल्व होते हैं और दूसरी बातें हम लोग और डिस्कस करते हैं। सवाल नकली है, फिर भी कुछ चीजें हैं यहां पर सीखने के लिए। मॉक टेस्ट में ही देखो इंप्रूवमेंट हो सकता है हर डायरेक्शन के अंदर की आपको सब कुछ पढ़ा लिया, अब मैं ये इतना जानता हूं कि मेरे से पढ़े हुए बच्चे के पास इतना नॉलेज है, तो इस वजह से उसी नॉलेज को यूज करके हम लोग मॉक टेस्ट के अंदर कई सारी चीजें और सीख सकते हैं। पहले इन सवालों को सोल्व करने की चुनौती क्या थी, वैसे देखा जाए ये सवाल अलजेब्रा में था, किसी बच्चे ने नंबर सिस्टम नहीं पढ़ रखा है, जैसे यूनिट डिजिट नहीं पढ़ रखा है, तो इसे कैसे सोल्व करते, तो भी एक समस्या आती। तो एक एक करके हर बात पर चर्चा करते हैं। देखो 113 इंटू में 87, पहली अप्रोच इसे सोल्व करने की ये है कि ये सवाल अलजेब्रा का है। कैसे भाई, 113 और 87 का अगर आप मिड ऑब्जर्व करेंगे तो कितना है 100, तो इसका मतलब पहली वैल्यू कितनी है 100 प्लस 13 और दूसरे वाली वैल्यू कितनी है आपकी 100 माइनस 13। ठीक भाई, a plus B into A minus B, तो आप कहेंगे कि ये क्या होगा 100 का स्क्वायर माइनस 13 का स्क्वायर। दस हजार में से 169 लेस कर दो, दस हजार में से 100 चला गया, नौ हजार नौ सौ सिक्सटी नाइन और लेस करोगे तो कितना आ जाएगा 9831। एक तरीका तो ये है, इसमें भी कोई समस्या नहीं है, दिखने में लग रहा है क्योंकि एक बार अगर आपने ये सवाल कर रखा है तो आपको ये तो पता ही होगा कि भाई ये जो सवाल सोल्व होगा इसकी अप्रोच क्या, तो आप सीधे ही करेंगे 100 का स्क्वायर माइनस 13 का स्क्वायर, दस हजार में से 169 लेस करना है, टाइम इसमें भी नहीं लगता है। ठीक, दूसरी अप्रोच आपकी क्या हो सकती थी, दूसरी अप्रोच देखो 113 इंटू में 87। एक बात बताओ, 3 और 7 की वजह से इस सवाल का यूनिट डिजिट है वो क्या निकल के आएगा, आप कहेंगे इस सवाल का यूनिट डिजिट आएगा 1। एक कौन से ऑप्शन में बन रहा है, ऑप्शन सी में, तो इसका मतलब आपका क्या होगा सी रिजल्ट करेक्ट। एसएससी में पूछा हुआ सवाल है।
इन चीजों को सीखने का फायदा क्या है? फायदा देखो सिंपल सा ये है कि कई बार आप सवाल करते हैं, पेपर के अंदर चल रहा है, सात गुणा तीन इक्कीस यूनिट डिजिट एक आएगा, तुरंत सी पर टिक मारा, दिमाग ही नहीं लगाया। अब सोच के देखो सवाल ऐसा था कि देखते ही पढ़ा गया, सात तीन इक्कीस की वजह से देखते ही सोल्व हो गया। तो इसका मतलब इस बात को करने में अगर आपको मान लो दस पंद्रह बीस सेकंड लग रहे थे, ये तो आपने पांच सेकंड में पढ़ के ही खत्म कर दिया पूरा मामला। एक संभावना और भी होती है, ऐसा नहीं है कि भविष्य में आप जो भी सवाल देखेंगे इस टाइप का वो यूनिट डिजिट से हो जाएगा, नहीं भाई। दूसरी संभावना ये हो सकती थी यहां पर कि मान लो दो ऑप्शन का यूनिट डिजिट क्या आता, सेम। जैसे पहले ऑप्शन का भी यूनिट डिजिट सेम आता और दूसरे ऑप्शन कौन सा दे रखा है सी का भी यूनिट डिजिट आपका सेम आ जाता। बाकी ऑप्शन तो मान लो आपने कॉन्ट्राडिक्ट कर दिए कि भाई ये तो आउट हो गए, तो क्या करते? सबसे बेस्ट तो ये था उस केस के अंदर ऐसे सोल्व कर लो। मान लो डेटा और भी बड़ा दे रखा है तो किसका सहारा लेंगे कि हमने यूनिट डिजिट का यूज करके पहले तो दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, उसके बाद हमारे पास दो ऑप्शन बचे। अब हम लोग सहारा ले सकते हैं डिजिट सम का। डिजिट सम का सहारा लेंगे, डिजिट सम भी हमने पढ़ा है। देखो 113 का डिजिट सम क्या होगा, तीन चार पाँच, पाँच गुणा में आठ सात पंद्रह, पंद्रह को क्या लिखोगे पाँच और एक छः, छः पाँच तीस की वजह से तीन और जीरो तीन, डिजिट सम क्या आएगा आपके पास तीन। अब आप बी ए का भी चेक करेंगे और आप सी का भी चेक करेंगे। जैसे आपने सी का चेक किया, डिजिट सम ऐड करते टाइम नौ बन रहा उसको हटा दो, नौ चला गया, आठ और एक नौ भी चला गया, ऑप्शन सी में सिर्फ और सिर्फ क्या बचा आपके पास तीन। अब कोई बच्चा ये कह देता है कि सर इसमें भी अगर सेम हो गया तो भाई उससे कर लो, कोई समस्या नहीं है। ये वो चीजें हैं कि अगर आपने एक बार सीख ली तो कई बार हम कैलकुलेशन में फंस जाते हैं। ऐसा नहीं है ये यही काम आता है। ये जो खेल हम लोग यहाँ पर करके मैंने आपको बताया है, ये खेल आप अर्थमेटिक एडवांस की कोई भी कैलकुलेशन है जहां पर आपको ये पता है कि आंसर आपका एकदम परफेक्ट निकल के आएगा, उस केस में आप इस चीज को अप्लाई करें, आपके रिजल्ट निकल के आएंगे। तो इसलिए इस सवाल को स्टार लगा लेना कि जो यहां हमने सीखा है वो इंपॉर्टेंट है। चलो भाई सवाल नंबर तेरह, A plus one by A पांच है, A cube plus one by A की क्यूब क्या होगा, पांच का क्यूब माइनस तीन गुणा पांच, एक सौ पच्चीस में से पंद्रह चला गया, ऑप्शन डी एक सौ दस आपका करेक्ट है। ठीक है, टाइम किल करने की नीड नहीं है। सवाल नंबर फोर्टीन देखना, फोर्टीन नंबर का सवाल, लैंग्वेज को रीड करो भाई पहले तो आप, फिर इसको देखते हैं कि इसका कॉन्सेप्ट क्या है।
रीड कर लिया होगा। अब मेरी एक छोटी सी बात सुनो ध्यान से। आपको ये पता है कि एक ही पॉइंट, जैसे ये इस डायग्राम में आपको दे रखा है पी, एक ही पॉइंट से जब आप किसी सर्कल पर दो टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो उस केस में क्या होगा, दोनों ही टेंजेंट की जो लेंथ होती है वो सेम निकल के आती है, जैसा कि यहाँ दिख रहा है पी ए और पी बी। ठीक है, ये होता है। तो वैसे ही आप दिमाग लगाना, इस पॉइंट ए से सर्कल पर ए पी टेंजेंट है, सर्कल पर ए एस टेंजेंट है। एक कॉमन डाउट ये भी हो सकता है आपके मन का कि सर ए बी है टेंजेंट, तो देखो टेंजेंट ए बी बराबर ए डी करोगे, इस हिसाब से तो हमारा सवाल हो लिया सोल्व, क्योंकि क्या गारंटी है वो टेंजेंट आगे कहां तक जा रही है, कोई गारंटी नहीं है कि ये यहां आगे कितना जाएगा, ये यहां यहां तक ही जाएगा। मुद्दा ये है इस पॉइंट से जहां सर्कल को इसने टच किया, इस पॉइंट से जहां सर्कल को इसने टच किया वो वाली लेंथ आपकी इक्वल होती है, टेंजेंट वो है। टेंजेंट डायग्राम के हिसाब से आप कितनी भी बड़ी बना सकते हो, लेकिन जहां पी ए बराबर पी बी लिखते हो तो इक्वल होने का मतलब ये होता है। ठीक, तो इसका मतलब पॉइंट ए से पी टेंजेंट है, ए से एस टेंजेंट है, इसका मतलब इसकी इसकी लेंथ सेम, बी से बी पी और बी क्यू की भी लेंथ क्या होगी सेम, सी से ऐसे ही सी क्यू और सी आर की भी लेंथ सेम, ऐसे ही डी आर डी एस की लेंथ भी सेम। जो जो दे रखा है उसको लिखते जाओ। ए से बी तक की वैल्यू आपको 10 दे रखी है, सी डी की वैल्यू आपको 7 दे रखी है, एस डी एक टुकड़ा ये दे दिया इसने 4। अब यहां से आपका काम बनेगा। ए से एस तक की वैल्यू कितनी है भाई 5, तो ये वाली वैल्यू 5, ये 4 तो इधर वाली भी 4। ए से बी तक 10 है, ये 5 हो गया तो ये 5 लिखोगे तो ये ऑटोमेटिक 5 होगा। सी से डी तक 7 है, 4 इधर आ गया तो इधर क्या आएगा 3, और ये भी आपका 3। पूछा क्या है, बी से सी तक की वैल्यू 5 और 3 कितनी हो गई 8। ठीक है, कॉन्सेप्ट इतना सा ही है इसका सोल्व करने का, पढ़ चुके हैं तो आप ये भी नहीं कह सकते कि सर ये हाई फाई लेवल के सवाल है। 15 नंबर को देखना भी, क्या कहा आपसे 15 नंबर में, अमित और सुनील एक साथ 9 दिनों में एक काम पूरा करते हैं, सुनील और दिनेश एक साथ उसी काम को 12 दिन में, अमित और दिनेश मिलकर उसी काम को 18 दिन में पूरा कर सकते हैं। अगर अमित, सुनील और दिनेश एक साथ काम करें, काम कितने दिन में पूरा होगा। इतनी बड़ी लैंग्वेज देने की क्या वजह थी? लैंग्वेज इसलिए दी है कि बच्चा डिसाइड करेगा, अमित लिखेगा, सुनील लिखेगा, दिनेश लिखेगा, इक्वेशन बनाएगा। सीधी सी बात देखो ना, अमित सुनील है, सुनील फिर दिनेश है, फिर दिनेश अमित है, मतलब पहले ए बी फिर बी सी फिर सी है। तो इसका मतलब दो दो के पेड़ में काम कर रहे हैं। 9 12 18 का एलसीएम देखना, 9 और 18 का तो 18 ही होता है, 18 12 का 36। टोटल वर्क कितना मान लिया आपने 36। ठीक है, करना किसको है, तीनों को। अब एक बात बताओ, अमित और सुनील मतलब ए और बी की कंबाइंड एफिशिएंसी कितनी होगी, छत्तीस बटा नौ चार।
फिर बी और सी की छत्तीस बटे बारह तीन और सी और ए की छत्तीस बटे अठारह कितनी होगी? दो। इसमें क्या है, ए बी की इफिशियंसी, बी सी की, सी ए की, लेकिन आपको तो क्या चाहिए, ए बी और सी की। तो इसमें दो बार अमित है, दो बार सुनील है, दो बार दिनेश है। इसमें डिवीजन दो का कर दो, दो आपका ऊपर चला जाएगा। चार तीन सात नौ और ये कितना, नौ चार छत्तीस, पूरा का पूरा काम तीनों मिलकर आठ दिन में कर लेंगे। ये हम लोग पढ़ चुके हैं और एग्जाम में इन सवालों को ऐसे ही डील करना होता है। सवाल रीड करना क्या कहा, एक स्कूल में फोर परसेंट स्टूडेंट एनुअल एग्जाम या वार्षिक परीक्षा के लिए उपस्थित नहीं हुए। परीक्षा में जितने भी शामिल हुए थे टेन परसेंट उसमें पास नहीं हो पाए। रिमेनिंग स्टूडेंट में से पचास परसेंट ने डिस्टिंक्शन डिस डिस्टिंक्शन, ठीक है, ये गलत लिख रखा है हिंदी में, डिस्टिंक्शन होता है, इंग्लिश में करेक्ट है, के अंक प्राप्त किए और चार सौ बत्तीस छात्रों ने परीक्षा उत्तीर्ण की लेकिन उनके डिस्टिंक्शन अंक नहीं मिले। स्कूल में छात्र कितने हैं? एक बात आपको बताई होगी पढ़ाते टाइम कि ये जो रिमेनिंग का कॉन्सेप्ट होता है, रिमेनिंग का कॉन्सेप्ट कहां कहां लगता था? एक तो हमारे जो चुनाव वाले सवाल थे उनमें लगता था। एक आदमी कुछ कमाता है, रिमेनिंग का यहां खर्च करता है, उसका रिमेनिंग का यहां खर्च करता है, उसका रिमेनिंग का यहां खर्च करता है। सेम टू सेम ये का ये कॉन्सेप्ट इसने यहां पर स्कूल वाले में काम में ले लिया। ये एक ही लाइन में सोल्व होने वाले सवाल होते हैं, चाहे चुनाव के हों, चाहे इनकम एक्सपेंडिचर के हों, या स्कूल के हों, या किसी चीज को लगातार खरीदा बेचा जा रहा है, सभी का समाधान एक ही लाइन था। इनिशियल लेवल पर कितने स्टूडेंट थे तो देखना एक्स स्टूडेंट मान लो, और आपके पास एक्चुअल में डेटा किसका है, चार सौ बत्तीस का। आपको एक्स से शुरुआत करके चार सौ बत्तीस तक जाना है। तो देखो चार परसेंट स्टूडेंट तो ये टोटल है, चार परसेंट तो एग्जाम में ही प्रेजेंट नहीं थे, तो कितने प्रेजेंट थे, छियानवे। चार परसेंट वैसे क्या होता है, एक बटे पच्चीस, तो एक अब्सेंट था किसमें से, पच्चीस में से, तो प्रेजेंट कितने, ट्वेंटी फोर अपॉन में ट्वेंटी फाइव, नाइन्टी सिक्स परसेंट एग्जाम में आ गए। इनमें से क्या हुआ भाई, दस परसेंट फेल हो गए, पास कितने हुए, नाइन्टी परसेंट, क्या लिख दूं, नौ बटे दस। ये वो स्टूडेंट है जो आपके क्या हो चुके हैं, पास। इनमें से पचास परसेंट ने तो डिस्टिंक्शन ले लिया, बचे कितने भाई, पचासी परसेंट बचे रिमेनिंग के अंदर, पचास परसेंट एक बटा दो जिनके डिस्टिंक्शन नहीं है। तो x का इतना क्या बताता है, चार सौ बत्तीस। सोल्व करोगे रिजल्ट परफेक्ट आएगा, परफेक्ट आएगा तो काटना स्टार्ट कर दो। नौ से काटा, नौ चार छत्तीस और कितना बचा भाई, सात छः तेरह, नौ आठ बहत्तर, चौबीस से काट दिया आपने दो बार। x की वैल्यू देखना जरा, दो गुणा दो चार, पच्चीस से गुणा किया हंड्रेड और एक आपके पास ये वाला जीरो, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमारे पास यहाँ पर स्कूल में कितने थे, वन थाउजेंड। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को देखना जरा, क्वेश्चन नंबर सत्रह।
एक डायग्राम दे रखा है, ए बी आपके पास आठ है, फिर ए सी भी दे दिया, ए बी डी नाइन्टी डिग्री है। डायग्राम में भी लग रहा है राइट एंगल ट्रायंगल है और बता भी रखा है। चलो डायग्राम बना देता हूं मैं, वैसे डेटा आसान है इस हिसाब से मेरे ख्याल से डायग्राम की नीड नहीं है। ए बी और यहाँ कहीं आपके पास सी है और यहाँ कहीं डी है। ए बी की वैल्यू आपके पास आठ है, ए से सी तक की वैल्यू आपके पास ये वाली दस है और ए से डी तक सत्रह है। सी डी की वैल्यू आपसे पूछी है। अब एक ऑब्जर्व करना बात को, आठ सत्रह तो इसका मतलब इस ट्रायंगल में ये वैल्यू कितनी होगी पंद्रह। आपको कहा था कि ट्रिपलेट कैसे बनते हैं, एक वीडियो बना रखा है वो देख लें आप, और जितने ट्रिपलेट हैं अपनी एग्जाम में काम आते हैं वो सारे के सारे आपको याद भी करने हैं। उनमें से आठ पंद्रह सत्रह एक है, पंद्रह आ गई, आठ दस की वजह से ये छः आ गई, टोटल फिफ्टीन है, ये सिक्स है, तो इसका मतलब ये वाली वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी नाइन। तो आपसे जो सी डी की वैल्यू पूछी है वो नाइन आ गई, वर्बली कर सकते थे वैसे। देखो अमित ने साधारण ब्याज पर पच्चीस हजार रुपए उधार लिए, भोला ने चक्रवृद्धि ब्याज पर समान राशि उधार ली। दो साल के एंड में भोला को अमित की तुलना में एक सौ साठ रुपए अधिक ब्याज देना पड़ा, प्रति वर्ष ब्याज की दर क्या है? ये सवाल वैसे ठीक है, रीजन क्या है इसका, जो सवाल का पूछने का नेचर है वो थोड़ा सा प्यारा है। अदरवाइज आपसे ये कह सकता था कि पच्चीस हजार रुपए पर दो साल के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना, एक सौ साठ रुपए। अब उसको देखते ही तो हर बच्चे के कान खड़े हो जाते हैं, वो क्या करेगा, यहां पर भाई पच्चीस हजार रुपए हैं पहले साल और दूसरे साल। पहले अगर आप इसका आर परसेंट निकालेंगे, पहले आर परसेंट निकालेंगे वैल्यू ए आएगी, फिर आर परसेंट निकालेंगे वैल्यू ए आएगी। ये पूरी लाइन किसको बताती थी, साधारण ब्याज को। फिर इस ए का भी आर परसेंट आप निकालेंगे तो यहाँ वैल्यू बी आएगी। ये पूरा का पूरा क्या था आपका सी आई, और ये वाला जो डेटा था ये किस क्या था अपना सी आई माइनस एस आई. अगर आपको ये कहता कि पच्चीस हजार रुपए के दो साल के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर ये है, तो आप तुरंत क्या करते, पच्चीस हजार का आर परसेंट, उसका भी आर परसेंट, और वो कितना होता एक सौ साठ रुपए, ठीक है। लेकिन इसने क्या किया, उस छोटी सी बात को अपने तरीके से पूछ लिया। तो ये भी पूछने का एक अच्छा तरीका है कि उलझा दिया अमित और भोला, तो कोई उसी में ही खोया हुआ है, कौन भोला है इसके अंदर और कौन अमित है। सिंपल सी बात समझो, असल में एग्जाम में क्या करना था, पच्चीस हजार रुपए पर दो साल के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर क्या लिखते थे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का आर परसेंट निकालोगे पहले साल का साधारण ब्याज, उसका भी आर परसेंट आप निकालेंगे तो ये सी आई माइनस एस आई, और जो कि बता कितना रहा है एक सौ साठ रुपए। ये बात आपको लिखनी थी। परसेंटेज दो जीरो को खत्म कर देगा, एक जीरो से एक जीरो गया, परसेंटेज 25 अपॉन में 100 है तो नीचे क्या बचेगा 4, आर स्क्वायर बराबर चौंसठ, आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी 8। एग्जाम में करने लायक यही बात थी। ये तो बस मैंने आपको इसलिए समझाया है कि हमने ऐसा कुछ पढ़ रखा है, तो एटलीस्ट आपको आइडिया तो हो कि ये वाला कॉन्सेप्ट था इसके पीछे। चलो भाई 19 का देखना, क्वेश्चन नंबर 19, सॉरी देखो एक ट्रायंगल में दो भुजाओं के माप कितने हैं, 5 और 8, तीसरी भुजा हो सकती है, तीसरी साइड क्या होगी, दोनों साइड का सम 8 और 5 13 से कम होगी, दोनों साइड का डिफरेंस 8 और 5 का डिफरेंस 3 इससे ज्यादा होगी, इक्वल भी नहीं हो सकती कहीं। तो इसका मतलब 3 से बड़ी वैल्यू और 13 से छोटी वैल्यू कौन कौन सी है देखना जरा ऑप्शन में, सिर्फ और सिर्फ सी ऑप्शन ऐसा है जो इस बात को जस्टिफाई करता है। पढ़ चुके हैं, इजी वे में भी कर सकते थे, कोई तनाव नहीं था। देखो अगेन एक सवाल आपके पास two x minus five y का होल क्यूब में x का कोफिशिएंट क्या है। असल में आपको ये फॉर्मूला आना चाहिए बस, x माइनस वाई का होल क्यूब। कहा था कि ये जो फॉर्मूले वाला जो पार्ट है इस पर कमांड बना लेना। रीजन क्या है कि रेलवे में ऐसा सवाल आपको वैसे तो पास में नहीं मिलेगा, लेकिन पिछले एक डेढ़ साल से या दो साल से एसएससी इनको काफी धूमधाम से पूछ रहा है। तो एक ये रहता है सिनेरियो। जैसे मैं एक सिंपल सी बात बताता हूँ, जैसे ही हम लोग मॉक टेस्ट <clears throat> डिजाइन करते हैं तो सबसे बड़ा चैलेंज ये रहता है कि नए टाइप के सवाल कहाँ से उठाए जाए। तो उसके लिए अपने पास गिने चुने सोर्स हैं। सीडीएस कैसे सवाल पूछता है, बैंक पीओ कैसे पूछा है रिसेंट के अंदर, एसएससी सीजीएल ने मेंस में कुछ ढंग के सवाल पूछे हैं, सीपीओ में कुछ सवाल मिल गए, सीएचएसएल सीजीएल इनके Prelims में आपको कुछ सवाल मिल गए। स्टेट लेवल की एग्जाम्स को इतना ज़्यादा चेक नहीं करते क्योंकि स्टेट लेवल की किसी भी एग्जाम के अंदर कोई बहुत दमदार सवाल नहीं मिलते। रेलवे के group d के अंदर भी कुछ कुछ सवाल बीच बीच में, सारे नहीं, कुछ कुछ सवाल, मान लो 50 सवाल है उनमें से 2-3 सवाल आपको ठीक मिल जाते हैं। तो ये सिनेरियो रहता है। तो इसलिए जो एसएससी बार बार पूछ रहा है और रेलवे को पेपर बहुत सारे बनाने हैं, तो एक संभावना हम लोग ठीक ठीक समझदार आदमी की तरह से ये अज्यूम कर सकते हैं, या तो वो अपना पुराना ढर्रा रखें, पुराने ढर्रे के सवालों में कोई दमखम वाली बात है नहीं, तो निश्चिंत होकर के जाएंगे, पूरे में से पूरा स्कोर वैसे आ जाएगा। एक संभावना ये है कि ये लोग हो सकता है एसएससी से सवाल उठाने स्टार्ट करें, तो उनको हम लोग वैसे ही डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। इसलिए जो काम मैं आपको कहता हूं कि भाई ये वाला काम थोड़ा सा ध्यान रखो, इस पर अपनी कमांड थोड़ी अच्छी रखो, तो आपको क्या है कि औरों से पूरे के पूरे पेपर में औरों से 5 सवाल 3 सवाल भी आप अलग करेंगे तो जायज सी बात है एक अच्छी खासी लीड ले जाएंगे। और रेलवे का जो स्टार्टिंग में रिजल्ट आएगा, एक एक नंबर के ऊपर आपको कई कई हजार बच्चे मिलेंगे, तो आप अंतर समझ सकते हैं 3-4 सवालों की वजह से भी कितना एक्स्ट्रा क्रिएट हो जाता है। तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत करें, अच्छा खासा डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा।
अब आपको पता है कि x का गुणांक कब आता है, तो देखो a का क्यूब होगा, फिर b का क्यूब होगा, फिर थ्री इंटू ए स्क्वायर, यहां तो x स्क्वायर आएगा, थ्री इंटू में ए स्क्वायर बी, बी की वैल्यू माइनस वाई है, फिर अगली टर्म क्या होगी थ्री ए और बी स्क्वायर, ऐसी टर्म बनती है, ठीक है। ये माइनस वाई है, इसको लिख लो, वैसे कोई समस्या नहीं है, फॉर्मूला बताया था तो एक्सप्लेन किया था। तो इस सवाल में भी देखो पहले का क्यूब दूसरे का क्यूब, फिर थ्री इंटू पहले का स्क्वायर दूसरे वैल्यू एज इट इज, फिर क्या लिखते हो थ्री इंटू में पहली टर्म दो एक्स इंटू में अगली टर्म माइनस पांच वाई का स्क्वायर कितना आ गया पच्चीस वाई। एक्स का मल्टीपल बताना था तो एक्स के अलावा जितनी भी चीजें वाई स्क्वायर आएगा भाई बची है वो इसका मल्टीपल है, पच्चीस पचास एक सौ पचास वाई स्क्वायर, ये हमारे पास हो गया रिजल्ट। एरर क्या हो सकती है, प्लस माइनस की एरर हो सकती है, तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखें। चलो भाई अगला सवाल अपने पास क्वेश्चन नंबर 21, लैंग्वेज को देखना जरा। और मॉक टेस्ट कैसे लगते हैं, एटलीस्ट इतना काम आप कर सकते हैं कि क्लास कंप्लीट होते ही एक कमेंट करके जाया करें। आपके कोई सजेशन है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। और आपको ये लगता है कोई सवाल डिफिकल्ट है या आपको लगता है कि आने वाले मॉक टेस्ट में किसी सवाल को शामिल करें तो एटलीस्ट उस सवाल को ग्रुप पर ज़रूर सेंड करें। अगर आप लगातार जुड़े हैं, 90 डेज भी आपने काम कर लिया, रिवीजन में भी आप जुड़े हुए थे, या उससे पहले जब एसएससी सीडीएस के लिए चल रहा था अपना तब आप जुड़े थे, अगर आपको ये लगता है कि ऐसे भी सवाल शामिल होने चाहिए तो आप ग्रुप पर उनको सेंड कर दें। भविष्य के मॉक टेस्ट में पूरा प्रयास रहेगा, अगर वो सवाल जेन्युइन है रखने चाहिए तो उनको बिल्कुल रखेंगे। अगला सवाल देखो, cosec cos square theta minus one plus one plus tan square theta two tan square theta equals to में वन है। अब थीटा की वैल्यू जीरो से नब्बे के बीच में है, तो आपसे यही उसने कह दिया कि थीटा की क्या वैल्यू रखें। या तो आप देखो इसको सोल्व कर लो। सोल्व करने का तरीका क्या है, देखो ब्रैकेट में या तो क्या करो, जैसे ऑप्शन में से वैल्यू उठा लो रखते जाओ। एक तरीका यह है कि अगर आपको ये लगता है कि सवाल का कुछ पार्ट सोल्व हो जाएगा तो सोल्व करो। कैसे, Cosec square theta minus one cos sorry cos square theta minus one into one plus tan square theta. One plus tan square theta को आप क्या लिख सकते हो यहाँ पर, sec square theta. Sec square theta cos square theta से गुणा हुआ वन माइनस यहां पर क्या आ जाएगा sec square theta plus two tan square theta equals to में वन। वन से आपका वन कट गया, ठीक है। सेक स्क्वायर थीटा को इधर भेज दोगे तो देखना जरा टू इंटू में टू इंटू में सेक स्क्वायर राइट साइड के अंदर आपके पास ये आएगा sine square upon cos square, यहां पर one upon cos square, cos square से कोस स्क्वायर कट गया, टू साइन स्क्वायर थीटा बराबर वन, ये इधर भेज दोगे, साइन स्क्वायर थीटा की value one by two under root करोगे तो वन अपॉन में रूट टू। क्लियर हो गया कि थीटा की वैल्यू क्या है, फोर्टी फाइव डिग्री। या फिर क्या कर सकते थे, बाई ऑप्शन में इजी सा डेटा लगता है, जैसे फोर्टी फाइव पर ही ट्राई करते सबसे पहले हम लोग, तो ट्राई करते तो पहले ही आपको वो मिल जाता, कोई समस्या नहीं थी। इसके बाद क्या है, मान लो 45 पर जस्टिफाई नहीं करता तो 30 या 60, 60 को जैसे उठाने का प्रयास करते क्योंकि कोस की वैल्यू थोड़ी इजी पड़ती है वहां पर, ठीक है। या फिर मैंने आपको बता दिया एक दो स्टेप इसकी सोल्व कर लें, या तो पूरा ही सोल्व हो जाएगा, या फिर क्या कर सकते हो एक दो स्टेप के बाद वैल्यू पुट करना स्टार्ट कर दें। चलो भाई, <coughs> एक विनिर्माता गैस स्टोव दुकानदारों को टेन परसेंट प्रॉफिट पर बेचता है, बदले में स्टोव ग्राहक को दस परसेंट लाभ पर बेचते हैं, ठीक है। हाँ, वो जो कस्टमर लेकर गए हैं दुकानदार वो बेचते हैं, ठीक। आ, यदि किसी ग्राहक को सात हजार पाँच सौ नब्बे में गैस स्टोव मिलता है तो उसकी उत्पादन लागत क्या है। देखो एक्स रुपए में मैन्युफैक्चरर ने स्टोव बनाया, टेन परसेंट लाभ पर बेचेगा तो एक्स का एक सौ दस परसेंट क्या आएगा भाई, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट देखना, हाँ ठीक है। ये देखो बात को थोड़ा डिटेल में बता देता हूं। ये क्या है, एसपी ऑफ मैन्युफैक्चरर। मैन्युफैक्चरर ने एस में बनाया, एक्स रुपए में बनाया, दस परसेंट का लाभ लेकर एक्स का एक सौ दस परसेंट में बेच दिया। ये मैन्युफैक्चरर की एसपी है और ये असल में देखा जाए एंड कस्टम सॉरी शॉपकीपर की क्या है, ये आपकी सीपी लिखा जा सकता है। एक्स रुपए में एक स्टोव बनाया था और उसे एक्स का एक सौ दस परसेंट में बेच दिया। अब दुकानदार ने इसको इस रेट में खरीद लिया, दुकानदार पंद्रह परसेंट का लाभ कमाता है, इसका मतलब आगे भी तो इसको सेल करेगा। ये जितनी भी रेट थी इसका पंद्रह परसेंट लाभ और सौ परसेंट ये खुद तो इसकी एक सौ पंद्रह परसेंट में बेचेगा। ये क्या आ जाएगी कस्टमर के लिए सात हजार पांच सौ नब्बे रुपए, ये आपका बनता है, ठीक। अगर इसको मैं सीधे सीधे सोल्व करूं तो इतनी कलाकारी नहीं करनी है। मैन्युफैक्चरर ने स्टोव बनाया, उसको सक्सेसिव में सेल करने, एक्स रुपए में बनाया, दस परसेंट का लाभ लेकर बेचेगा एक सौ दस परसेंट, ग्यारह बटे दस में इसके बेच दिया। दुकानदार ने इतने में खरीदा, पंद्रह परसेंट का लाभ चाहिए, पंद्रह परसेंट क्या होगा, तीन बटा में बीस, कितने में बेचेगा, ट्वेंटी थ्री अपॉन ट्वेंटी में। कस्टमर ने कितने में खरीदा, सात पांच नौ जीरो में। एक्चुअल में ये करना था। चलो भाई रिजल्ट परफेक्ट आएंगे तो काट लें, ग्यारह से ही काट लेते हैं, ग्यारह छः छियासठ, ग्यारह नौ निन्यानवे, तेईस तीन, एक्स बराबर दो गुणा तीन छः, दो जीरो ये वाले, एक जीरो ये वाला। एक्चुअल में ये करना था। लगातार जब भी कभी सेल होती है तो सवालों को आप इस वे में डील कर सकते हैं।
देखो, एक दुकानदार ने सात हजार दो सौ सैंतीस रुपए में एक कंप्यूटर टेबल पर अंकित किया, मार्क प्राइस लिख दी इसने कंप्यूटर टेबल पर <coughs> सात हजार दो सौ सैंतीस। वह इस पर दस परसेंट की छूट देता है, टेन परसेंट का डिस्काउंट, फिर भी एट परसेंट का लाभ या प्रॉफिट गेन करता है। यदि वह किसी छूट की अनुमति नहीं देता तो उसका लाभ प्रतिशत क्या है? ऐसे सवालों में इंपॉर्टेंट बात यह है कि परसेंटेज में डेटा दिया, परसेंटेज में ही पूछ रहा है, इसकी आपको कोई नीड नहीं होती। वो जानबूझकर इसलिए डालता है इस टाइप का अजीबोगरीब डेटा कि कोई बच्चा इसका दस परसेंट लेगा, वैल्यू निकालेगा और ऐसा कुछ जनरेट करेगा तो उसके वैसे ही तनाव आएगा। सीधी सी बात है कि आपने क्या किया, क्रय मूल्य कुछ था टेबल का और उसके ऊपर लाभ कितने का कमाया, आठ परसेंट का, मतलब सीपी के एक सौ आठ परसेंट पर उसने बेचा। एक उसने रेट लिखी थी मार्क प्राइस, इस पर इसने डिस्काउंट कितने का दिया, दस परसेंट का। या तो ऐसा समझ लो कि मार्क प्राइस का नाइन्टी परसेंट क्या आपकी सेलिंग प्राइस, या कॉस्ट प्राइस का वन जीरो एट परसेंट भी आपकी क्या है सेलिंग प्राइस। एसपी इक्वल करके ये इक्वेशन बनती है, सोल्व कर लें, परसेंटेज से परसेंटेज कट गया। देखो आपको एक बात और भी सिखाई थी, सीपी की वैल्यू ये है, एमपी की वैल्यू ये है। नब्बे रुपए की चीज एक सौ आठ में, नब्बे रुपए की चीज पर एक सौ आठ रुपए लिखे गए हैं, कितने रुपए एक्स्ट्रा लिखे, अट्ठारह। कितने की चीज थी, नब्बे की। अगर बिना डिस्काउंट बेचता तो ये अट्ठारह रुपए का लाभ होता, प्रतिशत में बदलना गुणा सौ, पांच बार कट गया, रिजल्ट क्या आ गया बीस। या फिर लिख लिख करके करना चाहते हो तो सीपी अपॉन एमपी लिखोगे तो क्या आएगा, नब्बे बटा में एक सौ आठ, कितना आ जाएगा पांच बटा में छह, पांच की चीज छह में गई, एक का लाभ पांच पर वन बाई फाइव, क्योंकि इस बार डिस्काउंट नहीं देना है। ये ज्यादा बेटर रहता है क्योंकि इस पर हम लोग काम कर चुके हैं। <coughs> डिविजिबिलिटी का एक इजी सा सवाल आपके सामने, क्या कहा, वह सबसे बड़ी कौन सी संख्या है कि स्टार के स्थान पर आनी चाहिए जिससे प्राप्त, प्राप्त संख्या चार से डिविजिबल या विभाज्य हो। <clears throat> देखो सबसे बड़ी संख्या रखनी है, चार का डिवीजन लग जाए। सबसे बड़ी संख्या अगर मैं नाइन रखूं ऑप्शन में से तो नाइन्टी फोर में चार का डिवीजन नहीं होता है। क्या रखें, एट रख लें इसकी जगह, एट्टी फोर में हो रहा है, एट आंसर आ गया। चार की डिविजिबिलिटी होती क्या है, लास्ट के दो डिजिट में आपको डिवीजन करना होता है फोर का। क्या रीजन है, क्या लॉजिक है, सारे के सारे डिस्कस हो चुके हैं। <clears throat> देखना पच्चीस नंबर का सवाल, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। अस्सी किलोमीटर पर आवर की चाल से चलने वाली टू एटी सेवन मीटर लंबी ट्रेन विपरीत दिशा में सैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही दूसरी रेलगाड़ी को अट्ठारह सेकंड में पार करती है। दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी? देखो स्पीड रिलेटिव दोनों की कितनी आ गई भाई, अस्सी, ऑपोजिट डायरेक्शन में आठ तीन ग्यारह, एक सौ सत्रह आ गया ना, एक सौ सत्रह किलोमीटर प्रति घंटा, मीटर पर सेकंड में बदले तो पांच बटे अट्ठारह। एक बात बताओ, स्पीड को अगर टाइम से गुणा कर दें तो क्या आएगी डिस्टेंस। असल में जब भी कभी दो ट्रेन चलेंगी तो दोनों की लंबाई के बराबर दूरी तय होगी, तो इसका मतलब ये डिस्टेंस ये लोग चले, इस डिस्टेंस को भी निकाल लेते हैं। सत्रह पाँच आपका पिचासी और पाँच, टोटल दोनों ट्रेनों ने दूरी चली है पाँच सौ पिचासी, एक दूसरे को क्रॉस किया है। इनमें से एक ट्रेन की लंबाई अगर 287 है तो आपको पता है लेस कर दोगे, आठ सात पंद्रह, ये आपके पास आ जाएगा नौ और यहाँ पर आ जाएगा दो। दूसरी ट्रेन की लंबाई कितनी होगी दो सौ अट्ठानवे। क्यों? जब भी कभी दो ट्रेन एक दूसरे को एक दिशा में या ऑपोजिट डायरेक्शन में क्रॉस करती हैं तो दोनों की लंबाई के बराबर दूरी तय करनी पड़ती है, जो कि 585 है, निकल गई। उसमें से पहली ट्रेन की लेंथ को लेस कर दो, आपका रिजल्ट आ जाएगा सीधे सीधे। <clears throat> एक सवाल आपका 26 नंबर है, <clears throat> चलो डिस्कस कर ही लेते हैं वरना फिर छूटता रहेगा ये सवाल। सवाल को देखना जरा, आपको दे रखा है एसएससी का ही सवाल है, ऑलमोस्ट सवाल अपने एसएससी के ही हैं, कुछ सीडीएस के सवाल हैं और कुछ रेलवे के होते हैं। Five sine square theta plus fourteen cos theta equals to में आपके पास थर्टीन है, थीटा की वैल्यू क्या है जीरो से नाइन्टी के बीच। सोल्व करने के तरीके समझना जरा इसको। आपको पता है रिजल्ट तेरह बनना चाहिए, तो इसका मतलब थीटा की ऐसी वैल्यू लिखें कि जिसकी वजह से इनमें रूट ना बने, अंडर रूट की वैल्यू ना बने। जैसे अगर मैं यहाँ चेक करना चाहूं, अगर मैं वैल्यू यहाँ रखता हूं, देखो जीरो और नब्बे तो रख नहीं सकते, अगर मैं पैंतालीस रखूंगा इसकी वैल्यू वन बाई रूट टू बनेगी इस जगह पर, ये परफेक्ट बनेगी, रिजल्ट थर्टीन आ नहीं पाएगा, नहीं रख सकते पैंतालीस डिग्री। बात को ऑब्जर्व करना, फोर्टी फाइव डिग्री क्यों नहीं रखा। अगर मैं तीस डिग्री वैल्यू रखता हूं, तीस डिग्री में ये वाली वैल्यू बनेगी वन बाई टू, उसका स्क्वायर होगा, लेकिन ये value root three by two होगी, रूट तीन कहाँ जाएगा, रिजल्ट तो तेरह आना चाहिए, तीस डिग्री भी आपका हट गया। अगर मैं साठ डिग्री रखता हूं तो इसकी वैल्यू क्या होगी, रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर, तो ये वाली वैल्यू क्या बनेगी, तीन बटा में चार बनेगी ना, जैसे लिख के बता देता हूं, पांच गुणा में तीन बटा चार प्लस कोस साठ की वैल्यू आपके पास क्या निकल के आती है, कोस साठ की वैल्यू वन बाई टू, ये सात। एक बात बताओ, क्या ये तेरह बनेगा? कभी नहीं बन सकता। रीजन क्या है, ये वैल्यू पॉइंट में निकल के आएगी, पॉइंट में की कुछ वैल्यू है उसमें सात जोड़ोगे तेरह नहीं आ सकता, इसका मतलब आप साठ डिग्री भी नहीं रख सकते, ठीक है। हालांकि रेलवे में जितने भी सवाल आए हैं उनका अभी तक का ऐसा स्तर नहीं बना है। अगर आप साठ डिग्री नहीं रख सकते तो फिर आपके पास समाधान क्या है, आपके पास फिर समाधान बनता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। रेलवे के हिसाब से काफी हाई फाई सवाल है, तो समझ लो एक बार, समझ आ जाए बहुत अच्छी बात है, समझ ले जाओगे वैसे, क्योंकि बेसिक हमारा क्लियर हो चुका है। क्वाड्रेटिक कैसे लगेगी, तो बात को समझना, क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती कैसी है।
A x square plus b x plus c बराबर जीरो। ऐसी होती है आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। एक टर्म एक्स स्क्वायर की होगी, एक एक्स होगी, बाकी चीजें मल्टीपल, जैसे पाँच मल्टीपल है, चौदह भी आपका मल्टीपल है, तेरह भी कोई आपका ए बी सी में से कोई एक होगा, ठीक। <clears throat> ये साइन स्क्वायर में है, ये कोस स्क्वायर में है, दोनों का सेम होना जरूरी है। साइन थीटा को कोस थीटा में, कोस थीटा को साइन में बदलोगे तो वैल्यू अंडर रूट में जाएगी। लेकिन यहां आप एक समझदारी ये दिखा सकते हो कि इस पूरे की जगह एक स्टेप लिख ही लेता हूं, सवाल काफी इंपॉर्टेंट है वैसे तो। वन माइनस कोस स्क्वायर लिख थीटा लिख देता हूं, फोर्टीन कोस थीटा माइनस ये आ गया थर्टीन, ठीक है। अब थोड़ा सा गौर से मेरी बात को समझना, माइनस पांच गुणा करेंगे हम लोग, माइनस पांच कोस स्क्वायर थीटा राइट में भेज देता हूं, क्या बनेगा five cos square theta plus ये फोर्टीन कोस थीटा, इसको भी राइट में भेजो, माइनस का फोर्टीन कोस थीटा। ये देखना पांच है, वो तेरह अलग से ही है, पांच उधर भेजो भेजोगे तो यहाँ माइनस में जाएगा, माइनस पांच होगा तो आठ बचेगा बराबर जीरो। क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ये, देखना a x square plus b x plus c बराबर जीरो का फॉर्मेट। एक्स मेरा कोस थीटा है तो यहां cos theta cos square theta आ गया, बाकी आपके मल्टीपल। तो इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं, हालांकि रेलवे में मुझे उम्मीद तो नहीं है, लेकिन हमने अपना लेवल इतना बूस्ट कर रखा है तो प्रयास करने एक बार कि एक्चुअल में सवाल सोल्व कैसे होते हैं, ठीक। अब एक बात बताना, कोस थीटा की अगर मैं वैल्यू लिखना चाहूं तो श्रीधराचार्य में इसकी वैल्यू निकालते हो, इसमें किसकी निकालते हो, एक्स। तो ऐसे ही यहां पर आप वैल्यू निकालोगे कोस थीटा की, क्या लिखोगे, माइनस बी, माइनस बी क्या आ जाएगा फोर्टीन, फिर क्या लिखोगे प्लस माइनस बी का स्क्वायर फोर्टीन का स्क्वायर वन नाइनटी सिक्स लिख देता हूं, प्लस का क्या लिखते हो b square minus four a c, चार गुणा में ए गुणा में सी, चार गुणा पांच बीस को आठ से करोगे एक सौ साठ आ जाएगा आपके पास। अपोन में अपने पास क्या वैल्यू आएगी टू ए, दो गुणा में पांच, ठीक है। अब थोड़ा सा ऑब्जर्व करना, एक सौ छियानवे में अगर आप लेस कर देंगे किसको, 196 में से 60 को 36, और इस पूरे को ही जब आप सोल्व करेंगे 36 की वजह से यहां पर आपके पास क्या बचेगा, छह बच जाएगा, बच गया भाई। अब देखो एक वैल्यू तो क्या बनती है आपके पास, चौदह प्लस छह बीस, बीस में आप दस का डिवीजन करेंगे तो कितना आएगा, दो आएगा। बात को ध्यान से समझना, यहां भी एक सीखने लायक बात है। 14 में अगर आप 6 ऐड करेंगे 20 बनेगा, अपोन में 10 है, 20 में 10 का भाग दोगे दो आएगा। अब मुझे एक बात बताओ, क्या कोस थीटा की वैल्यू दो संभव होती है? साइन थीटा कोस थीटा की वैल्यू माइनस एक से लेकर एक तक हो सकती है, दो नहीं होगी। तो इस वजह से मैंने यहां पर प्लस को हटा दिया क्योंकि ऐसी वैल्यू संभव ही नहीं है। तो कई बार क्या होता है कि जब आप बुक्स में सॉल्यूशन देखते हैं तो हर बच्चे के सामने ये चैलेंज आता है कि यार ये कभी प्लस रख देता है, थोड़ी देर पहले प्लस की बात चल रही थी, इस बार वाले में माइनस रख लिया, ऐसा क्यों?
रीजन ये है कि कोई चीज जस्टिफाई नहीं हो सकती। असल में क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं था, अब हमने अपनी सहूलियत के लिए इसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट किया, ठीक है। तो माइनस क्यों आया समझ में आ गया होगा। प्लस रखते तो कोस थीटा की वैल्यू दो आ रही थी जो हो नहीं सकती, अब संभव होगा। चौदह में से छह चला गया आठ, आठ में दस का डिवीजन कर दिया, कितना आएगा फोर बाई फाइव आ गया। फोर बाई फाइव तो एक से छोटी वैल्यू है। अब देखो ये किसको बताता है, बेस को, ये किसको, हाइपोटेनस को। इन दोनों की वजह से परपेंडिकुलर कितना आ जाएगा हमारे पास तीन, ट्रायंगल बन गया। ये सारा का सारा सिनेरियो मेरे ख्याल से आपको समझ आ गया होगा। अब मुद्दे की बात कर लेते हैं। सेक थीटा की वैल्यू लिखोगे, कोस की चार बटे पांच है तो ये आ जाएगी five by four plus cot theta की value base upon perpendicular four by three upon में कोसेक थीटा की वैल्यू लिखोगे तो पर, फाइव अपॉन में थ्री, फाइव अपॉन में थ्री प्लस टेन थीटा की वैल्यू लिखोगे तो थ्री अपॉन में फोर। ऊपर नीचे बारह गुणा कर देते हैं तो यहाँ बनेगा पंद्रह, यहाँ बनेगा सोलह, यहाँ बनेगा आपके पास बीस और यहाँ बनेगा आपके पास नौ। तो इकतीस बट्टा में उनतीस, थर्टी नाइन, ये आपका क्या बनेगा यहाँ पर, सॉरी ट्वेंटी नाइन, ये आपका रिजल्ट बनेगा, ठीक है। सवाल काफी ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है, असल में इसकी ये अप्रोच होती है, ठीक है। मेरा ही राय इस सवाल को लेकर क्या है, एसएससी में पूछा गया है, एसएससी के हिसाब से भी इस सवाल को आप मॉडरेट लेवल का मान सकते हैं। रीजन क्या है, इसके अंदर कोई सीधी सीधी संभावनाएं जो बनती है वो मैंने आपको तुरंत सोल्व करके बता दी कि इस इस संभावना पर काम नहीं किया जा सकता। तो संभावनाएं क्या बची सोल्व करने की, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, अलजेब्रा की वैल्यू को, ट्रिग्नोमेट्री की वैल्यू को आप अलजेब्रा के थ्रू क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना करके सोल्व करते हैं तो टाइम तो उसमें लगेगा। फैक्टराइजेशन मेथड यहां पर भी इतना सटीकता के साथ काम नहीं कर रहा है, हालांकि कर रहा था, आठ गुणा पांच चालीस बन रहा था, प्लस का माइनस दस माइनस चार करते तो उस वजह से चार बटे पांच साफ बन रहा था, कोई समस्या नहीं थी उसके अंदर। लेकिन ये है हम लोग इसको इस हिसाब से क्यों नहीं करते, रीजन ये है कि हमारी सीरीज चल रही है रेलवे की, एसएससी के हिसाब से पढ़ा होता तो आपको श्रीधराचार्य ना लगवा करके मैं सीधे यहां पर चार बटे पांच पर ले आता, ठीक है भाई। तो आज की इस पूरी की पूरी सीरीज के अंदर या इस पूरे के पूरे मॉक टेस्ट के अंदर ये सवाल हमारा ठीक लेवल का था। बीच के अंदर आपको चार या पांच सवाल और ठीक लगे होंगे। कुछ जगह मैंने आपको ये मेंशन किया था कि यहां पर एरर कर सकते हैं, तो उस चीज का भी आप एक विशेष ध्यान रखेंगे। इतना सा है। सेशन कैसे लगते हैं एटलीस्ट कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि अगर आप सिंसियर स्टूडेंट ही कमेंट नहीं करेंगे तो एक बात बताओ, जो बच्चा सिंसियर नहीं है उससे क्या उम्मीद की जा सकती है। तो मेरा पढ़ाया हुआ अगर आपको ठीक लगता है शेयर करें ना करें आपकी मर्जी है। मैं तो इतना ही कहता हूँ उन पीडीएफ को शेयर कर दिया करें जो आपको ग्रुप पर मिलती हैं, ठीक। और दूसरा है जो भी क्लास आप देखते हैं आपको ठीक आती है तो कमेंट कर दिया करें, ठीक नहीं लगती है और आपको ये लगता है कि ऐसा सा कोई सजेशन है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक। चलो भाई, आपका दिन रात सब मंगलमय हो, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।